राधे।
अब मैं आप लोगों की व्याकुलता को परखते हुए श्रीमद् पदवाक्य प्रमाण पारावारीण वेद मार्ग प्रतिष्ठापनाचार्य निखिल दर्शन समन्वयाचार्य सनातन वैदिक धर्म प्रतिष्ठापन सत्संप्रदाय परमाचार्य भक्ति योग रसावतार भगवदनंत श्री विभूषित जगतगुरु 1008 स्वामी श्री कृपालु महाप्रभु के चरण कमलों में विनम्र प्रार्थना करती हूँ कि वे अपना दिव्याति दिव्य प्रवचन प्रारंभ करके हम सब लोगों को कृतार्थ करें।
चेतो दर्पणमार्जनम् भवमहा दावाग्निर्वापणम्। श्रेयः कैरवचन्द्रिका वितरणम् विद्यावधू जीवनम्। आनन्दाम्बुधिवर्धनं प्रतिपदम् पूर्णामृता स्वादनम्। सर्वात्मस्नपनं परं विजयते श्रीकृष्ण संकीर्तनम्। नमः कमलना नमः कमलमालिने। नमः कमलपादाय। नमस्ते कमले क्षण। यो ब्रह्माणं विदधाति पूर्वं यो वै वेदांश्च प्रहिणोति तस्मै। तग्वं ह देवमात्मबुद्धिप्रकाशं मुमुक्षुर्वै शरणमहं प्रपद्ये। वेद वेदांत वेद्य वृंदारक वृंद बंद आनंद कंद सच्चिदानंद श्री कृष्ण चंद्र चरणार बिंद मकरंद मिलिंद महानुभाव। नियमानुसार थोड़ी देर हरिनाम संकीर्तन कर लीजिए, पश्चात भगवत तत्व पर विचार विमर्श होगा। भजो गिरिधर गोविंद गोपाला। भजो गिरिधर गोविंद गोपाला। भजो गिरिधर गोविंद गोपाला। हरे भजो गिरिधर गोविंद गोपाला।
भजो गिरिधर गोविंद गोपाला।
भजो भजो गिरिधर गोविंद गोपाला। भजो गिरिधर गोविंद गोपाला। बोलिए लाडली लाल की। इतनी धीरे से बोलते हैं आप लोग। हमारी आयु के तो बहुत थोड़े से लोग बैठे हैं, मैं पचासी वर्ष का हूं और आप लोग मुझसे भी धीरे धीरे बोलते हैं। बोलिए लाडली लाल की। अब आप लोग सावधान हो जाएं, मुझे दो दिन बोलना है और वेदों, शास्त्रों, पुराणों में जो कुछ लिखा है उसका सार बताना है और संक्षेप में बताना है। अतएव आप लोगों को भी बहुत सावधान होकर सुनना समझना होगा और मुझे भी सावधान होकर बोलना होगा। यद्यपि जो कुछ बोलना है वो बोलने का विषय है नहीं, लेकिन प्रवेशिका के छात्रों के लिए आवश्यक है। बड़ा सीधा सा एक प्रश्न है, हम लोग क्या चाहते हैं और वो कैसे मिलेगा। बस इसी एक प्रश्न का उत्तर सारे वेदों में, शास्त्रों में, पुराणों में, धर्म ग्रंथों में और संसार में भी चल रहा है, चलेगा जब तक ये प्रश्न हल न हो जाएगा। प्रैक्टिकल हम क्या चाहते हैं?
यद्यपि इस प्रश्न के उत्तर में अनंत उत्तर हो सकते हैं, कोई कहेगा हम ये चाहते हैं, कोई कहेगा हम ये चाहते हैं, नहीं, सब एक चीज चाहते हैं। आश्चर्य है, किसी दो व्यक्ति की शक्ल नहीं मिलती, अंगूठा छाप नहीं मिलता, इतना वैषम्य है सृष्टि में, और सब केवल एक चीज चाहते हैं। चींटी से लेकर ब्रह्मा तक उस चीज का क्या नाम है? आनंद, शांति, सुख, चैन, अनेक नाम है। हैप्पीनेस, पीस, ये क्या वस्तु है आनंद, पता नहीं, लेकिन सब केवल आनंद ही क्यों चाहते हैं, इसका पता लग सकता है, लगाएंगे। हमारे हिंदू धर्म में इसका बड़ा सुंदर और पक्का उत्तर है। धैर्य से आप लोग सुनिए। देखिए, सबसे पहले यह समझिए कि हमारे संसार में ग्यारह धर्म हैं वर्तमान काल में। Treasure house of living religions एक बुक है अर्नेस्ट ह्यूम की लिखी हुई, उन्होंने भी लिखा है ग्यारह धर्म हैं। The Bible of Bibles Frank L Riley का ग्रंथ है, उसमें भी लिखा है कि संपूर्ण संसार में ग्यारह धर्म हैं। जापान में शिंतो धर्म, चीन में दो धर्म, ताओ या लाओत्सी और कन्फ्यूशियन, और इंडिया में आठ धर्म हैं। हिंदू धर्म, बौद्ध धर्म, जैन धर्म, सिख धर्म, पारसी धर्म, यहूदी धर्म, इस्लाम धर्म, क्रिश्चियन धर्म। ये सब के सब केवल एक ही एम बताते हैं, आनंद, शांति कैसे मिलेगी, समझो, उसको प्राप्त करो। तुम मनुष्य हो, यह चेदशकत बोद्धुम प्राक शरीरस्य विश्रसा। अब आपको हम वेदों में ले चलते हैं, घबराइएगा नहीं। वेदों का उत्तर भाग उपनिषद कहलाता है। ये हमारे भारत की सबसे बड़ी निधि है। विदेशी फिलोसफर्स शोपेनहावर ने कहा कि इंडिया के उपनिषद के सिद्धांत से ही मुझे जीवन में शांति मिली है और मरने के बाद भी मिलेगी। और मैक्स मूलर ने उसके सिद्धांत का समर्थन किया और यहां तक कहा कि ये उपनिषद जो भारत का है, ये किसी मनुष्य का लिखा हुआ नहीं हो सकता, और इसको मनुष्य समझ ले यह भी आश्चर्य है। इतना गंभीर और गूढ़ है। और फ्रेडरिक जर्मनी का उस फिलासफर ने कहा कि उपनिषद सूर्य के समान है और पाश्चात्य फिलॉसफी जितनी भी है वो सब किरण के समान है। वह उपनिषद है हमारे भारत की सबसे बड़ी निधि। हम उसमें आपको ले चल रहे हैं और पूरी कोशिश करेंगे कि आप लोग समझ जाएं। चलिए वेदों में एतज्ञेयम नित्यमेवात्म संस्थम नातः परम वेदितव्यम हि किंचित भोक्ता भोग्यम प्रेरितारंच मत्वा सर्वम प्रोक्तम त्रिविधम ब्रह्म में तत्। अरे मनुष्यों, तीन तत्व को जान लो और कुछ नहीं है जानना। तीन तत्व, भोक्ता, भोग्य, प्रेरक, बस। हाँ, तीन तत्व को अनंत जन्म बीत चुके, हम इन तीनों को नहीं समझ सके। अगर इन तीनों को समझ लेते तो आनंद मिल जाता, शांति मिल जाती, हम जो चाहते हैं प्राप्त कर लेते। चलो फिर से प्रयत्न करते हैं। नंबर एक, भोक्ता।
ये भोक्ता क्या होता है? तो कठोपनिषद ने कहा, ये मंत्र श्वेते श्वेताश्वतरोपनिषद का है, पहले अध्याय का बारहवां मंत्र। और नारद परिव्राजकोपनिषद में भी ये मंत्र है, नौवें अध्याय का ग्यारहवां मंत्र। तो कठोपनिषद ने उत्तर दिया, आत्मानम रथिनम विद्धि शरीरम रथमेव तु बुद्धिम तु सारथिम विद्धि मनः प्रग्रहमेव च इंद्रियाणि हयानाहुर्विषयांस्तेषु गोचरान आत्मेन्द्रिय मनोयुक्तम भोक्तेत्याहुर्मनीषिण। एक रथ है, उसमें घोड़े हैं और घोड़ों के मुंह से लगाम है, एक सारथी है, एक पैसेंजर बैठा है। इसका नाम भोक्ता ब्रह्म। यानी ये शरीर रथ है, इंद्रियां घोड़े हैं, मन लगाम है, बुद्धि सारथी है, ड्राइवर, और आत्मा ये यात्री है। ये कहां जाने के लिए रथ मिला है? भगवान के पास। ये भोक्ता ब्रह्म है, यानी जीवात्मा भी इसको कहते हैं, आत्मा भी कहते हैं, सोल अनेक नाम है। एक तो इसको जानना है, एक भोग्य ब्रह्म को जानना है। ये संसार माया का है, इसको भी जानना कंपलसरी है, क्योंकि हमारा अटैचमेंट इसमें है। हमको ये भ्रम है कि इसमें स्पिरिचुअल हैप्पीनेस मिल जाएगा, दिव्यानंद, भगवान का आनंद मिल जाएगा, इसलिए हम भाग रहे हैं उसकी ओर। और एक होता है प्रेरक ब्रह्म, जिसको हम लोग ब्रह्म कहते हैं, भगवान कहते हैं, परमात्मा कहते हैं, गॉड कहते हैं। ये तीन तत्व हैं। अब इन तीनों को जानना है, किसको पहले जाने? ऐसा एक तत्व है इन तीनों में कि उसको जान लो तो बाकी दो अपने आप समझ में आ जाएं। का परमो देव, वेद कह रहा है, कुतो मृत्युर्बिभेत कस्य ज्ञानेनाखिलम तद्ज्ञातम भवति।
उपनिषद कह रहा है, किसके जान लेने से सब कुछ अपने आप समझ में आ जाता है? तो बताया, गोपी जन बल्लभ ज्ञाने नाखिलम तज्ञातम भवति। श्री कृष्ण के ज्ञान से सबका ज्ञान अपने आप हो जाता है। यानी ब्रह्म जो बताया मैंने, प्रेरक ब्रह्म, उसको जान लो तो भोक्ता ब्रह्म, भोग्य ब्रह्म, यानी जीव और माया का ज्ञान स्वयं हो जाता है। तो चलिए भगवान का ज्ञान प्राप्त करें वेदों के द्वारा, फिर पुराणों के द्वारा भी आपको बताएंगे, गीता के द्वारा भी बताएंगे, रामायण के द्वारा भी। ब्रह्म शब्द का अर्थ होता है बृह धातु और बृंगी धातु से मनन प्रत्यय होकर ब्रह्म शब्द बनता है। यानी बृहति बृंहयति इति तत्परम ब्रह्म। जो बड़ा हो नंबर एक, जो दूसरे को बड़ा करे नंबर दो, उसका नाम ब्रह्म या भगवान, जो कुछ कह दो उसके नाम अनंत हैं। जो बड़ा हो और दूसरे को भी बड़ा करे, बृहत्वात् बृंहणत्वाच्च तद्ब्रह्मे, विष्णु पुराण। एक भगवान बड़ा है, हाँ, कितना बड़ा है? अरे बड़ा माने क्या होता है? ये तौलिया भी किसी से बड़ी है, और फिर ये पृथ्वी बड़ी है, और फिर समुद्र बड़ा है, फिर आकाश बड़ा है, वो कितना बड़ा है आपका भगवान? तो वेदों ने कहा सत्यं ज्ञानम अनंतम ब्रह्म, तैत्तिरीयोपनिषद दो एक। अनंत मात्रा का बड़ा है, अनलिमिटेड, लिमिट नहीं है, मात्रा नहीं है, कितना बड़ा है, अनंत मात्रा का। हम्म। अब आइए श्वेताश्वतरोपनिषद में, उससे पूछें ब्रह्म कितना बड़ा है, आप बताइए।
तो उन्होंने बताया कि न तत्समश्चाभ्यधिकश्च दृश्यते, छठवें अध्याय का आठवां मंत्र। न उसके बराबर कोई है, न उससे बड़ा कोई है, इतना बड़ा है वो। अणोरणीयान महतो महियान। और सुनो, दो विरोधी बात, जो सबसे छोटा है उससे छोटा है वो, और जो सबसे बड़ा है उससे बड़ा है वो। जो सबसे छोटा है, कुछ भी कह दो, अणु परमाणु, उससे भी छोटा इसलिए है कि उसमें व्याप्त हो सके, और सबसे बड़ा से बड़ा है इसलिए कि जब महाप्रलय में संपूर्ण विश्व उसमें समा जाए, यानी वो अनंत मात्रा का है। अब पुराणों में आइए, भागवत, निरस्त साम्यातिशय नराधसा, दो चार चौदह, यानी न उसके कोई बराबर है न उससे बड़ा है। गीता में आइए, न त्वत्समोस्त्यभ्यधिक कुतोन्य, ग्यारहवें अध्याय का तैतालीसवां श्लोक। उसके बराबर भी नहीं कोई, उससे बड़ा भी नहीं कोई, ऐसा वो ब्रह्म है, ब्रह्म नाम है वेदों में, और फिर उसको पुराणों में परमात्मा भगवान अनेक नाम बन गए। हाँ, तो वो ब्रह्म बड़ा है और बड़ा करे, ये दूसरी परिभाषा। मुंडकोपनिषद में मंत्र आया है, यह सर्वज्ञ सर्वविद यस्य ज्ञानमयं तपा। वो भगवान सर्वज्ञ है और दूसरे को भी सर्वज्ञ बनाता है, ज्ञान दे देता है कृपा द्वारा। और फिर कठोपनिषद भी कहता है, नायमात्मा प्रवचने न लभ्यो न मेधया न बहुना श्रुते न यमे वैश वृणुते तेन लभ्य तस्यैष आत्मा विवृणुते तनुग्वम स्वाम। पहले अध्याय के दूसरी बल्ली का तेईसवां मंत्र। ये कह रहा है वो कृपा कर देता है तो अपना ज्ञान, अपना आनंद जीवों को दे देता है, यानी बड़ा करता है, खाली स्वयं बड़ा नहीं है।
हाँ, और क्या बात है तुम्हारे भगवान में? उसकी स्वरूप शक्ति ऐसी है कि जब जैसा चाहे बन जाता है। द्वावेव द्वावेव ब्रह्मणो रूपे मूर्तंच मूर्तंच। वो निर्गुण निर्विशेष निराकार भी है और जब चाहता है सगुण सविशेष साकार ब्रह्म राम कृष्ण बन जाता है। बृहदारण्यकोपनिषद दूसरे अध्याय के तीसरे ब्राह्मण का पहला मंत्र। और वो कैसा है भगवान? रसो वै सह रसगम हेवायम लब्ध्वानंदी भवति। तैत्तिरीयोपनिषद दूसरी बल्ली का सातवां अनुवाक। वो रस है, आनंद है, उसको पाकर ये है माने जीवात्मा आनंदमय हो सकता है। हमको आनंद चाहिए ना, हाँ, तो उसको पाके आनंदमय हो सकता है। आनंद नहीं हो जाएगा, भगवान नहीं बन जाएगा कोई जीव। वेद कह रहा है आनंदी भवति, आनंदो भवति नहीं कह रहा है। तो भगवान आनंद है, भगवान में आनंद है ये भी बोल देते हैं लोग, ये सही नहीं है। अगर भगवान में आनंद बोलोगे तो इसका मतलब ये हुआ कि भगवान अलग वस्तु है, आनंद उसमें है। जैसे रसगुल्ला में दो चीज होती है ना, एक गुल्ला छेने का और उसमें चीनी का रस, तब रसगुल्ला बोला जाता है। तो भगवान में आनंद है ऐसा नहीं, भगवान ही आनंद है। वेद कह रहा है आनंदो ब्रह्मेति विजानात आनंदात देव खल विमान भूतानि जायन्ते आनंदेन जातानि जीवन्ति आनंदम प्रयन्त्यभिसंविशन्ति। तीसरे बल्ली का छठवां अनुवाक तैत्तिरीयोपनिषद। तो वो रस है, वो आनंद है, उसको पाके ये आनंदमय हो सकता है, वो आनंद दे देता है। बृंघयति, जो दूसरे को भी दे। और कैसा है तुम्हारा भगवान? हमारे भगवान के तीन रूप हैं।
वदंति तत्तत्व विदस्तत्व यज्ञान मद्वयम ब्रह्मेति परमात्मेति भगवानिति शब्दते। प्रथम स्कंद भागवत के दूसरे अध्याय का ग्यारहवां मंत्र, ग्यारहवां श्लोक। ये श्लोक क्या कह रहा है? वो जो ब्रह्म है प्रेरक, वह ब्रह्म तीन रूप वाला है। तीन भगवान नहीं, तीन रूप वाला है। एक का नाम ब्रह्म, एक का नाम परमात्मा, एक का नाम भगवान। ये तीनों में क्या बात है, क्या अंतर है? एक ही भगवान का तीन रूप है, ध्यान रहे। जैसे पानी, बर्फ, भाप, तीनों एक चीज है ना? हाँ, लेकिन काम अलग अलग है तीनों का। पानी पीजिए, अब कोई कहे भाप पीजिए, कोई कहे बर्फ पीजिए, सबका गुण अलग अलग है, है तीनों एक। ऐसे ही ब्रह्म उसे कहते हैं जो केवल पर्सनैलिटी है और उसके पास दो शक्ति है, अपनी पर्सनैलिटी के लिए शक्ति और स्वरूपानंद के लिए शक्ति, बस, और कुछ करता धरता नहीं ब्रह्म, एक पर्सनैलिटी है। और परमात्मा, वो जो आप लोग फोटो वोटो में देखे होंगे चार भुजा के विष्णु, उनके आकार भी है, इंद्रिय मन बुद्धि है, सब है, सबका कर्म करते हैं, वो निराकार नहीं है, लेकिन लीला नहीं करते। वो केवल जैसे हमारे देश में प्रेसिडेंट होता है ना, वो केवल अध्यक्ष है, काम करते हैं मिनिस्टर लोग। और तीसरा है भगवान, ये श्री कृष्ण है। ये इनमें सब शक्तियों का विकास होता है, ब्रह्म वाला भी, परमात्मा वाला भी और अपना भी। तो भगवान का स्वरूप जो है वो हमारे विशेष काम का है। वो बाल लीलाएं करते हैं अनेक प्रकार की, उनको सबको सुनकर उसका चिंतन करके हम परमानंद को प्राप्त कर लेते हैं। तो ये तीन रूप है भगवान के।
और क्या है तुम्हारे भगवान का स्वरूप? हमारे भगवान एकोपिसन जो बहुधा विभाति, गोपाल तापनीयोपनिषद का तीसरा मंत्र। एक हो भी होकर भी सर्वव्यापक है। बहुमूर्त्यैक मूर्तिकम, भागवत दसम स्कंद के चालीसवें अध्याय का सातवां श्लोक। और कैसा है तुम्हारा भगवान? हमारा भगवान ऐसा है कि ब्रह्म उसमें अंडरस्टूड है, यानी ब्रह्म की प्रतिष्ठा है भगवान। यदा पश्य पश्यते रुक्म वर्णम कर्तारमीशम पुरुषम ब्रह्म योनिम। मुंडकोपनिषद कह रहा है तीन एक तीन। और गीता भी कह रही है, ब्रह्मणो ही प्रतिष्ठा ममृतस्याव्ययस्य च। अर्जुन, मैं ब्रह्म की प्रतिष्ठा हूं। और कैसा है तुम्हारा ब्रह्म? वो सबका आदि कारण है। ईश्वर परम कृष्ण अनादिरादिर गोविंद सर्व कारण कारणम। वो सबका आदि कारण, उसका कोई कारण नहीं। जैसे हम लोगों के बाप होते हैं ना, बाप के बाप के बाप के बाप के बाप मनु, मनु के बाप ब्रह्मा, ब्रह्मा के बाप भगवान श्री कृष्ण, उनके बाप कोई नहीं, उसके बेचारे के बाप ही नहीं। हम लोग तो <laughs> ऐसे हैं कि हमारे सब बाप माँ बेटा बेटी सब है, सबका कारण है। हम लोग कार्य हैं, ये सृष्टि कार्य है। ये पंच महाभूत, इन सब का कारण एक का एक होता है। प्रकृति आदि कारण, प्रकृति का कारण भगवान, भगवान का कारण कोई नहीं। हमारी ये पृथ्वी का आधार जल, जल का तेज, तेज का वायु, वायु का आकाश, इस प्रकार प्रकृति, प्रकृति का आधार भगवान, भगवान का कोई नहीं, बेचारा निराधार है। गीता में कहा ना, मत्ता परतरम किंचित नान्य दस्ति धनंजय, सातवें अध्याय का सातवां श्लोक। और कैसा है भगवान? वो लीला पुरुषोत्तम है। तम देवता नाम परमंच दैवतम, श्वेताश्वतरोपनिषद छठवें अध्याय का सातवां मंत्र। और कैसा है? वो कर्षक है, सबको खींच लेता है।
विस्मापनम स्वस्य च सौभगर्धे। तीसरे स्कंद के दूसरे अध्याय का बारहवां श्लोक। अरे उनको भी खींच लेता है, औरों की कौन कहे। रूप देखी अपनार कृष्ण रहो चमत्कार, आस्वादिते उठे मने काम। अपना आपने चाहे करिते आलिंगन, अपना आलिंगन करने को व्याकुल होते हैं श्री कृष्ण। इतना आनंद का सौंदर्य सिंधु है बलबंधु। तो इस प्रकार वो कर्षक भी हैं और एक जगह रहते हुए भी सर्वव्यापक हैं। शंकराचार्य ने माना, आश्चर्य देखो, जो निराकार ब्रह्मवादी हैं उन्होंने लिखा, यद्यपि साकारोयम तथैक देशी विभाति यदुनाथ। वो दिखाई तो पड़ रहे हैं नंद कुमार, लेकिन सर्वगत सर्वात्मा तथाप्ययम सच्चिदानंद, वो सर्वव्यापक हैं। इत्यादि अनंत गुण हैं। हम थोड़े में आप लोगों को बता दिए दिग्दर्शन मात्र। ऐसा वो ब्रह्म श्री कृष्ण है। नंबर दो, जीव, हम लोग, ये जानना बहुत आवश्यक है।